स्वागत है आपका CADCAM CA Learning Solutions के यूटुब चैनल पर अगर अब तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यूटुब पे जाके सर्च किजिए CADCAM CA Learning Solutions और यहाँ पे सब्सक्राइब बेड़न होगा इसे प्रेस कर दीजिए नव इस लेक्चर में हम लोग आटोकेट मोडिफाइब टूल बार के नेक्स्ट दो टूल्स कवर करेंगे शांफर एंड ब्लेंड कर ओके सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक रेक्टाइंगल रोग किया है ओके आपका च टाइप सार है जिसमें पॉली लाइन ट्रेम मल्टिपल यह सेम टाइप से ओके अब फिलेट में जैसे आप रेडियस अप्लाई कर सकते हो चांफर में आपको डिस्टन्स और एंगल अप्लाई करना होगा ओके सबसे पहले मैं राइट क्लिक करके और यहाँ से डिस्टन्स स होता है फोस्ट अफुशंकर लिस्टन्स सो यहाँ पे मैंने एक एंटर किया अगें आपको सेकन्ड आफेम इस्तपघिंज अगर आपका चांफर सेमे।टरी कले और से में सुअ-ग यह यहाँ नियुक्ते रैना है सो राइट फिलेक नियुकर करना है और और ग्यहाँ डिस्टंस एन एक एंगल यह से दो एंटेटीज एड़ करने है ओके सो पहले तो मैंने एड़ डिस्टंस एड़ किया and then 45 डिगरी 45 डिगरी स्टैंडर्ड चांफर एंगल होता है आप अपको अगर चेंज करना है आप चेंज भी कर सकते हो यहाँ पर मैंने 45 डिगरी एंटर कि किया and then select किया अब देखो यहाँ पर 8 by 45 का चांफर आ जाएगा यहाँ पर 8 by 8 का चांफर है ओके ओनली यह टू डिस्टंस से से यह डिस्टंस एंगल रहेगा और अगें यह दोनों भी मेथड में आपने देखा कि ओनली सिंगल टाइम यूज हो रहा है ओके सो अगर मुझे मल्टिपल करना है सो सिलेक कीजिए अब देखो आपको चारो कॉर्णर पर एक साथ करना है सो सबसे पहले तो मैं डिस्टंस सिलेक कर रहा हूँ 8 into 8 and now यहाँ पर पॉली लाइन का ऑप्शन होगा सो पॉली लाइन और राइट क्लिक करके पॉली लाइन सिलेक कीजिए और आप इस रेक्टाइंगल को सिलेक कर सकते हो अब देखो इस रेक्टाइंगल में जितने भी कॉर्णर थे ओल कॉर्णर पर चांफर आ जाएगा सेम 8 बाइट का ओके अगेन अंडू किया मैंने इसे डिस्टन्स अगेन में 8 बाइट अब डिस्टन्स चेंज भी कर सकते हो और यहाँ पर लास्ट में एक उप्शन होगा मल्टीपल का सो मैंने मल्टीपल सिलेक किया अब आप देख सकते हो मुझे इस एज पर चाहिए और देन सेकंड एज पर चाहिए ओके तो जैसे आप में चांफर पहले तो आपको डिस्टन्स साइड करना है सो एट बाइट का डिस्टन्स दिया मैंने ओके यहाँ पर देखो मेठर रहेगा अब मेठर में अगेन आपको डिस्टन्स एन एंगल मेठर सिलेक करना है ओके जो आप यहाँ पर सिलेक कर रहे हो मेठर से भी सिलेक कर सकते हो and final option trim रहेगा trim पर select किजिए और right click करके trim select कर रहा हूँ by default trim रहेगा means आपके edges trim हो रहे हैं अगर मैंने no trim किया अब आप देख सकते हो यहाँ पर यह एज remaining होगा और आपका चांफर भी एड हो जाएगा अगें चांफर एंड इस एज पर भी मैं कर रहा हूं अब देखो यहाँ पर चांफर भी एड हो गया और यह एज स्ट्रीम भी नहीं होगा अब इस टूल बार का next टूल देखिए blend कर्व ओके सो यहाँ पर मुझे दो कर्स को consider करो जॉइन करना है सबसे पहले तो मैं एक सिंपल आर्ग कर रहा हूं and second मैंने यहां से एक स्प्लाइण ड्रो किया no in spline यहाँ पर देखो अब यह जो डिस्टन से यह मुझे और एक से फिल करना है आलएट सो सिंपली आप यहां से ब्लेंड कर्व सेलेक्श कर सकते भो यहां पर तू आकस को सार रहे हैं तो ऐसे आप इसे मूओ करके इसका शेप words कर सकते हों कि यहां पर यह control Based ну आपका स्प्लाइन सी वी है यहां पर एक आपका थर्ड स्प्लाइन सी प्लाइन सीवी आड़ हो जाईगा तो एसे आप 2 कर्ब्स को द्रेंड कर उसे भी कनेक कर सकते हों अल्राइग